गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हमारी हिंदी पाठ्य पुस्तक खुलते पंख का दसवां पाठ है, मुझमें भी जान है। देखिए, पाठ का नाम क्या है? मुझमें भी जान है। मतलब कोई बता रहा है कि मुझमें भी जान है, लाइफ है, जान मतलब लाइफ है मुझमें, है ना? अब देखिए, इससे पहले कि हम इस पाठ को पढ़ें, ठीक है, पाठ को समझें, हम बात करेंगे, हम बातचीत करेंगे पेड़ों के बारे में। आपने अपने आसपास बहुत से पेड़ देखे होंगे, है ना? हमारे आसपास पेड़ होते हैं तो हमको अच्छा लगता है ना, ग्रीनरी होती है, अच्छी अच्छी हवा मिलती है हमको, तो पेड़ों से हमको बहुत फ़ायदे होते हैं ना, होते हैं ना? सबसे पहला फ़ायदा हमको जो पेड़ों से होता है वो क्या होता है? ऑक्सीजन। जब हम सांस लेते हैं तो हम ऑक्सीजन लेते हैं ना, तो वो ऑक्सीजन हमको किससे मिलती है? इन ग्रीन प्लांट से मिलती है, है ना? ग्रीन पेड़ों से मिलती है। अगर ये पेड़ नहीं होंगे तो हमको ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी ना। इसके अलावा पेड़ों से हमको क्या मिलते हैं? फ्रूट्स मिलते हैं बहुत सारे, है ना? आम, अमरूद, आंवला, इस प्रकार से बहुत सारे फल हमको किससे मिलते हैं? प्लांट्स एंड ट्रीज से मिलते हैं, है ना? इसके अलावा ट्रीज़ हेल्प करते हैं बारिश होने में, ठीक है? जहाँ पेड़ ज़्यादा होंगे ना बच्चों, वहाँ बारिश ज़्यादा होती है, वहाँ चारों तरफ हरियाली ही हरियाली होती है। अगर समझ लीजिए कि हम पेड़ ना लगाएँ और सारे पेड़ काट दें तो हमारे आसपास क्या होगा? हमारे आसपास की पृथ्वी ऐसी दिखाई देगी, ठीक है? एकदम ज़मीन सूख जाएगी, बारिश नहीं होगी, है ना? ठीक है? और क्या होगा? सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि हमको ऑक्सीजन नहीं मिलेगी। ऑक्सीजन के बिना तो हम भी मर जाएंगे ना, मर जाएंगे ना। तो इसीलिए पेड़ों को लगाना बहुत ज़रूरी है। हमको अधिक से अधिक पेड़ लगाने चाहिए और पेड़ों को काटना नहीं चाहिए, ठीक है? अब इससे ज़्यादा हम पेड़ों के बारे में इस चैप्टर द्वारा समझेंगे, इस कहानी द्वारा समझेंगे, ठीक है? रशीद के पिता रोज़ जंगल से लकड़ियाँ काट कर लाते थे। लकड़ियाँ बेचकर जो पैसे मिलते थे उनसे ही उनका गुजारा होता था। अब इसमें एक लड़का है रशीद, ठीक है? उसके जो पिता हैं, जो पापा हैं, वो रोज़, रोज़ मतलब डेली, ठीक है, कहाँ जाते थे? जंगल। और जंगल से क्या काट के लाते थे? लकड़ियाँ, है ना? और जो लकड़ियाँ आपको बेचकर जो उनको पैसे मिलते थे ना, जो उनको रुपए मिलते थे, उनसे उनका गुजारा चलता था। गुजारा मतलब क्या होता है? उनकी लाइफ चलती थी, उनको पैसे मिलते थे तो उन्हीं से उनका खाना आता था, उन्हीं पैसों से, ठीक है? गुजारा मतलब ज़िंदगी का चलना। जो पैसे आते थे लकड़ियों को बेचकर, उन्हीं पैसों से उनको खाने पीने के सामान मिलता था, ठीक है? उनकी ज़िंदगी चल रही थी। एक दिन रशीद के पिता की तबीयत ठीक नहीं थी। रशीद ने कहा, अब्बू आज मैं लकड़ियाँ काट लाता हूँ। अब एक दिन क्या हुआ, रशीद के पिताजी की तबीयत ठीक नहीं थी, मतलब उनकी हेल्थ बिगड़ गई होगी, है ना, बीमार पड़ गए होंगे। तो रशीद ने कहा कि अब्बू, अब्बू मतलब पापा, ठीक है, ये उर्दू वर्ड है अब्बू। तो उसने अपने पापा से कहा कि आज मैं लकड़ियाँ काट कर लाता हूँ।
अब्बू बोले, नहीं बेटा, अभी तुम छोटे हो। रशीद ने कहा, अब्बू, आप फ़िक्र न कीजिए, अब मैं बड़ा हो गया हूँ। तो अब्बू बोले कि नहीं नहीं बेटा, अभी तुम छोटे हो, अभी तुम इस ये काम तुम नहीं कर पाओगे, है ना? क्योंकि हमारे पेरेंट्स को हमारी चिंता होती है ना तो उसने, उसके पापा ने भी बोला कि अभी तुम छोटे हो, अभी तुम ये काम नहीं कर पाओगे। लेकिन रशीद को बड़ी चिंता हो रही थी कि अगर लकड़ियाँ नहीं आएँगी तो फिर हमारा पैसा नहीं मिलेगा तो हम क्या खाएँगे? तो उसने अपने पापा से कहा कि आप फ़िक्र ना कीजिए, फ़िक्र मतलब चिंता मत करो बोला, ठीक है, अब मैं बड़ा हो गया हूँ। रशीद लोहे की कुल्हाड़ी उठाकर चल दिया। वह एक हरे भरे पेड़ के पास पहुँचा। उसने पेड़ काटने के लिए जैसे ही कुल्हाड़ी उठाई, उसे रोने की आवाज़ सुनाई दी। अब क्या हुआ, रशीद ने लोहे की कुल्हाड़ी, लोहा मतलब आयरन, ठीक है, कुल्हाड़ी मतलब एक्स, देखो इसके हाथ में है ना ये ये क्या है, कुल्हाड़ी, ठीक है। तो उसने कुल्हाड़ी उठाई और कहाँ चले गया, जंगल की तरफ, ठीक है। और वह एक हरे भरे पेड़ के पास पहुँचा। अब उसने एक बड़ा ही हरा भरा ग्रीन पेड़ देखा, तो उसने सोचा मैं इसी को काटता हूँ। और उसने जैसे ही अपने काटने के लिए कुल्हाड़ी उठाई ना, तो उस, उसको रोने की आवाज़ सुनाई दी, ठीक है। उसको लगा कि कोई रो रहा है करके। रशीद ने इधर उधर देखा पर उसे कोई दिखाई ना दिया। रशीद ने दोबारा कुल्हाड़ी उठाई तो फिर किसी के रोने की आवाज़ आई। रशीद डर गया पर वहाँ कोई नहीं था। अब रशीद ने यहाँ वहाँ देखा, ठीक है, कि कौन रो रहा है करके इस जंगल में, लेकिन उसे कोई दिखाई नहीं दिया। तो उसने फिर से अपनी कुल्हाड़ी उठाई पेड़ को काटने के लिए और फिर से उसको रोने की आवाज़ आई। अब वो डर गया कि यहाँ तो कोई दिखाई नहीं दे रहा है और पता नहीं रो कौन रहा है, मुझे कहीं से आवाज़ आ रही है, तो वो डर गया।